नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के RAINBOW बुक के फिफ्थ लेसन के बारे में, जिसका नाम है INDIAS GIFTS TO THE WORLD, संसार को भारत के द्वारा दिए गए उपहार। और इन उपहारों में पहला जो पार्ट आता है वो आता है how yoga heals, कि योग किस प्रकार से शरीर को स्वस्थ बनाए रखता है, बीमारियों से मुक्त रखता है। तो आइए शुरू करते हैं। It has become common knowledge, ये एक सामान्य सी बात हो गई है, एक सामान्य सा ज्ञान हो गया है, that yoga is good for you, कि योग आपके स्वास्थ्य के लिए कैसा है, अच्छा। करंटली वर्तमान समय में योग इज़ बीइंग यूज्ड, योग का उपयोग किया जा रहा है एज ए therapy, एक इलाज पद्धति के रूप में, फॉर cancer, cancer के cancer का उपयोग, अ, उपचार योग के द्वारा किया जा रहा है। infertility, बांझपन का भी इससे क्या किया जा रहा है, उपचार किया जा रहा है। lung diseases, फेफड़ों की जो बीमारियां हैं जिसे फुफ्फुस के नाम से जाना जाता है, उसका उपचार किया जा रहा है। multiple sclerosis, और साथ में शरीर में व्यापी जो स्नायु दुर्बलताएं हैं जिससे शरीर का जो संतुलन है वो बिगड़ जाता है, ऐसी बीमारियों का उपचार किया जा रहा है। Parkinson's diseases, और साथ में Parkinson's की बीमारियां जिसमें, अ, जो अंग होते हैं शरीर के वो कमज़ोर हो जाते हैं, हाथ पैरों में कंपन होने लगता है, ऐसी बीमारियां। insomnia, अनिद्रा, high blood pressure, उच्च रक्तचाप या उच्च रक्तदाब, एंड joint pain, और साथ में जोड़ों का दर्द। तो वर्तमान समय में जो योग है उसका प्रयोग cancer, संतानहीनता, बांझपन जिसे कहते हैं, फुफ्फुस फेफड़ों की बीमारी जिसे कहते हैं, शरीर व्यापी स्नायु दुर्बलता जिसमें शरीर पर नियंत्रण व्यक्ति का समाप्त हो जाता है, और साथ में Parkinson's disease जिसका तात्पर्य हाथ पैरों में कंपन होना या अंग कमज़ोर हो जाना, साथ में अनिद्रा, उच्च रक्तदाब और जोड़ों में दर्द, ये जो बीमारियां हैं वर्तमान समय में योग का इनके निदान में क्या किया जा रहा है, उपयोग किया जा रहा है। यट फिर भी देयर इज़ लिटिल अवेयरनेस, लेकिन फिर भी लोगों में बहुत कम जागरूकता है, एंड अंडरस्टैंडिंग और समझ भी नहीं बन पाई है एग्जैक्टली how yoga heals, उन्हें यह नहीं पता है कि योग वास्तव में बीमारी को किस प्रकार से दूर करता है। Even in the yoga and medical communities, ऐसे लोगों को भी इसके बारे में जानकारी नहीं है जो मूल रूप से योग के बारे में बात करते हैं, और ऐसे लोग जो कि चिकित्सा विशेषज्ञ हैं उनको भी इसके बारे में सही चेतना और समझ नहीं है। The key is to understand, तथ्य वास्तविकता यह है, मूल बात यह है, the relationship between stress, yoga and disease, कि जो तनाव है, योग और बीमारी है उसके बीच में आपसी कुछ न कुछ संबंध होता है, जिस संबंध के कारण योग उन बीमारियों को दूर करने में सफल हो पाता है। तो आइए देखते हैं कि योग बीमारियों को दूर करने में किस प्रकार से हमारी मदद कर सकता है।
Medical research estimates, औषधीय जो अनुसंधान है वो ये एक अनुमान लगाते हैं that as much as 90% कि लगभग 90% ऑफ इलनेस एंड डिजीज़, रोग और बीमारियां is stress related, वो किससे संबंधित हैं? तनाव से। जो डॉक्टर्स वगैरह हैं वो ये कहते हैं कि ज़्यादातर जो बीमारियां मनुष्य को होती हैं उनमें से 90% बीमारियां तनाव से संबंधित हैं। ए फ्यू ऑफ देम, और उनमें से कुछ, मैनी डिजीज़, उन बहुत सारी बीमारियों में से, एंड कंडीशंस और परिस्थितियों में से, have been linked to an, वो संबंधित है ऐसी एक चीज़ से जो कैसी है, ओवर एक्टिव stress, जो अत्यधिक तनाव की है। लेखक कहना चाह रहे हैं कि ये जो बीमारियां हैं ज़्यादातर 90% वो इसलिए होती हैं क्योंकि व्यक्ति में अत्यधिक क्या होता है, तनाव। रेस्पॉन्स इंक्लूड, जिसमें शामिल होता है, तो तनाव के कारण क्या-क्या हो सकता है व्यक्ति के शरीर पर प्रभाव। Cardio-vascular disease, इससे ये हो सकता है कि आपके हृदय और रक्त से संबंधित बीमारी बन जाए। depression, आप अवसाद में भी जा सकते हैं। anxiety, आपको चिंता सता सकती है। Some type of diabetes mellitus, और कुछ प्रकार के मधुमेह रूपी रोग भी आपको क्या हो सकते हैं, इससे लग सकते हैं। तो लेखक ये कहता है कि बीमारियों का मुख्य कारण है क्या, stress, तनाव, दबाव, और इससे कुछ होने वाली बीमारियां कौन-कौन सी है। Cardio-vascular disease है, हृदय और रक्त से संबंधित बीमारियां, depression, अवसाद, anxiety, चिंता, और कुछ प्रकार के मधुमेह के रोग भी क्या हो सकते हैं, तनाव से आपके शरीर में लग सकते हैं। तो यदि ऐसी स्थिति है तो हम क्या करें, तनाव को कैसे दूर करें, देखते हैं। What we feel as stress, तनाव को हम कैसे समझे, क्या समझे। Is the product, वो एक सह उत्पाद है of the sympathetic nervous system, आपके स्नायु तंत्र का, और the fight or flight response, और वो प्रतिक्रिया जो कि आपको फाइट लड़ने के लिए कहती है या फिर फ्लाइट या फिर वहाँ से भाग जाने के लिए, जिसे आप उड़ो या लड़ो की प्रतिक्रिया भी कह सकते हैं। इज ऑलमोस्ट इंस्टेंटेनियस सर्ज, और इससे तनाव से क्या होता है, अचानक वृद्धि हो जाती है इन heart rate, आपके हृदय गति में। कार्डियक आउटपुट, आपके हृदय से रक्त का जो विस्तारण होता है उसमें क्या हो जाती है, अधिक तीव्रता आ जाती है। ब्लड प्रेशर, रक्त का दबाव बढ़ जाता है। स्वेटिंग, इससे पसीना आने लगता है। सेलो ब्रीदिंग, और इससे श्वास भी छोटी-छोटी आने लग जाती है। एंड मेटाबॉलिज्म, और इसका प्रभाव पड़ता है आपके पाचन तंत्र पर भी। Combined with a tensing of muscles, और जब ऐसा होता है तो आपकी जो मसल्स होती हैं वो टेंस हो जाती है, उनमें भी तनाव की स्थिति आ जाती है।
वो भी खिंचाव में महसूस करती है। तो लेखक आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि जब तनाव किसी व्यक्ति पर भाव हावी होता है, यदि कोई व्यक्ति तनाव से ग्रस्त होता है तो उसमें कैसी क्या प्रभाव हो सकते हैं। तो इसमें पहला दे रखा है कि आपका जो heart rate है वो अचानक बढ़ जाएगा, कार्डियक आउटपुट, आपका जो रक्त का जो प्रवाह है वो बढ़ जाएगा, ब्लड प्रेशर, रक्त का दबाव बढ़ेगा, स्वेटिंग, उसमें क्या आ आने लगेगा व्यक्ति में पसीना, स्वेलो ब्रीदिंग और साथ में छोटी छोटी साँसें आने लगेंगी, सांस एंड मेटाबॉलिज्म, और उसका जो पाचन तंत्र है वो भी क्या हो जाएगा, प्रभावित हो जाएगा। और इसके साथ में ही टेंसिंग ऑफ मसल्स, जो मांसपेशियां हैं उनमें भी खिंचाव और दबाव क्या होगा, व्यक्ति को महसूस होगा। ये तो कुछ बाहरी बातें आपको बताइए कि ये दिख सकता है आपको। अब देखते हैं इंटरनली, जबकि आंतरिक दृष्टि से the fight or flight response, ये जो उड़ो या लड़ो की जो प्रतिक्रिया है, शट्स डाउन डाइजेशन, वो आपके पाचन शक्ति को, पाचन तंत्र को क्या कर देती है, ठप कर देती है, उसकी गति को धीमी कर देती है। एंड एलिमिनेशन, और साथ में जो मल निष्कासन की जो प्रक्रिया है वो भी धीमी हो जाती है। एंड रिड्यूस ब्लड फ्लो, और साथ में रक्त का जो बहाव है वो भी रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है टू द इंटरनल ऑर्गन्स, जो कहाँ तक पहुँचता था, आंतरिक अंगों तक। तो जब ऐसा stress होता है तो उससे फ्लाइट और फाइट जो रेस्पॉन्स होता है उससे क्या होता है, डाइजेशन बिगड़ जाता है, पाचन, एलिमिनेशन, मल का निष्कासन का जो व्यवस्था है वो बिगड़ जाती है, और साथ में आंतरिक अंगों तक जो रक्त पहुंचता है उसमें भी क्या हो जाता है, कमी आ जाती है, रिड्यूस वो हो जाता है। ये कुछ तनाव के क्या हैं, व्यक्ति के आंतरिक शरीर पर कुछ प्रभाव हैं। फॉर शॉर्ट टर्म, कुछ समय के लिए, यदि ये स्थिति फाइट एंड फ्लाइट की या फिर stress की स्थिति यदि कुछ समय तक रहे, this stress reaction is good thing, ये जो तनाव की स्थिति है वो अच्छी भी है। व्यक्ति में तनाव होना कुछ समय के लिए अच्छा है। The fight and flight response, ये जो उड़ो और लड़ो की जो प्रतिक्रिया है, प्रिपेयर्स अस, वो हमें तैयार करती है to respond any environmental threat, किसी भी पर्यावरणीय धमकी के लिए तैयार रहने के लिए, बाय फाइटिंग अगेंस्ट हिज, जिससे कि हम उससे क्या कर सके, संघर्ष कर सकें, और फ्लेइंग फ्रॉम इट, या फिर हो सकता है कि उससे हम क्या हो जाएं, दूर हो जाएं या उससे भाग जाएं। तो व्यक्ति के सामने जब भी कोई परेशानी आती है तो उसके साथ में, उसके सामने दो ऑप्शन होते हैं, फाइट अगेंस्ट इट, या तो वो उसका सामना करे डटकर, और फ्लेइंग फ्रॉम इट, या फिर उससे उसका क्या करे, वो सामना ना करके उसे पीठ दिखाकर क्या हो जाए, भाग जाए। तो ये फाइट और फ्लाइट का यही तात्पर्य है। फ्लाइट का तात्पर्य यहाँ पे है भाग जाना, जबकि फाइट का तात्पर्य है लड़ना।
तो कुछ समय के लिए तनाव यदि रहे तो अच्छा है, बट लॉन्ग टर्म, लेकिन लंबे समय तक कंटिन्यूस एक्सपोजर यदि ग्रसित रहे निरंतर रूप से टू stress, तनाव से, इज हार्मफुल, ये स्थिति कैसी है, नुकसानदायक। लेकिन यदि व्यक्ति तनाव से लंबे समय तक ग्रसित रहेगा तो ये उसके लिए नुकसानदायक है। क्यों? उससे क्या होगा, placing excess wear and tear on body's system, क्योंकि इससे व्यक्ति की जो प्रणाली है शरीर की उसमें क्षय होता है, टूट फूट होती है और नुकसान होता है। And severely limiting the body's natural maintenance, severely limiting इससे सीमित हो जाता है द बॉडीज नेचुरल मेंटेनेंस, व्यक्ति के शरीर का जो प्राकृतिक रख रखाव है वो, एंड हीलिंग एबिलिटी और उपचारात्मक जो योग्यता है शरीर की वो क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। व्यक्ति के समा-, व्यक्ति के शरीर में ऐसी कुछ योग्यताएँ होती हैं जो व्यक्ति के शरीर को उपचारित, उपचारित रखती हैं, किसी बीमारी से बचा कर रखती हैं। कई बार आप देखते हैं हल्के से बीमार होते हैं वापस सही हो जाते हैं, तो वो आपके शरीर का काउंटर बैलेंस होता है जो आपको इस लायक बनाता है। लेकिन यदि ज़्यादा stress रहेगा तो उससे उस व्यक्ति की ये जो योग्यता है वो क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। आगे देखते हैं क्या होता है। क्रॉनिक stress और लगातार यदि ये तनाव रहे, lead to continuous high level of cortisol. इससे क्या होता है, कॉर्टिसोल जो तनाव का हार्मोन होता है उसमें क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। यदि निरंतर रूप से यदि व्यक्ति इसी स्थिति में stress तनाव की स्थिति में रहेगा तो कॉर्टिसोल जो तनाव की का क्या है, जो हार्मोन है वो क्या होता है, ज़्यादा बनना शुरू हो जाता है और उस हार्मोन का क्या प्रभाव पड़ता है देखते हैं। This hormone at normal levels, जब ये हार्मोन सामान्य स्तर पर बढ़ता है, helps to maintain an active and healthy body, तब हमारा शरीर सक्रिय भी रहता है और स्वस्थ भी रहता है। इंक्लूडिंग रेगुलेशन ऑफ मेटाबॉलिज्म, उस समय हमारा जो पाचन तंत्र है वो भी रेगुलेट रहता है, नियमित रहता है। एंड ब्लड प्रेशर, और हमारा ब्लड जो प्रेशर है, रक्त का दबाव है, वो भी सही रहता है। तो ये जो कॉर्टिसोल जो हार्मोन है, यदि वो सही स्थिति में बनता रहे, सीमित स्थिति में, तो हमारा शरीर अच्छा बना रहता है, हेल्दी रहता है, एक्टिव रहता है। हमारा जो मेटाबॉलिज्म है और ब्लड प्रेशर का जो सिस्टम होता है वो भी अच्छा रहता है। बट लेकिन excessive amount of cortisol can suppress, लेकिन यदि इसी हार्मोन का स्रावण यदि ज़्यादा हो जाए तो सप्रेस वो क्या कर देता है, दबा देता है द immune system, हमारी रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता को। यदि ये हार्मोन ज़्यादा बनेगा शरीर में तो हमारी रोग प्रतिरोधात्मक जो क्षमता है, बीमारी से लड़ने की जो क्षमता है वो कम हो जाती है। एंड कोज स्लीप डिस्टर्बेंसेज, और जब ऐसा होता है तो हमारी नींद नहीं आने की बीमारी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। And loss of and loss of appetite, और जो भूख की जो स्थिति है, भूख लगने की जो स्थिति है वो भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो कॉर्टिसोल हार्मोन के ज़्यादा बढ़ने से हमारे शरीर में जो immune system है, रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता, वो खत्म हो जाती है और साथ में स्लीप डिस्टर्बेंसेज, नींद नहीं आना, नींद बीच में ही उठ जाना, थोड़ी नींद आना, ये कुछ बीमारियां हैं जो इसके ज़्यादा होने के कारण होती है। हाई लेवल ऑफ कॉर्टिसोल, और ये हार्मोन यदि हाई लेवल पे रहे, also increase your heart rate, वो आपके हृदय की रेट को, गति को क्या कर सकता है, बढ़ा सकता है, रक्त का जो चाप है उसे बढ़ा सकता है, ब्लड प्रेशर जिसे कहते हैं आप। And your cholesterol and triglyceride levels, और ये जो कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड हार्मोन की जो लेवल है उसे वो बढ़ा सकता है। और ये जो कोलेस्ट्रॉल जो हार्मोन होता है वो एक हृदय रोग विस्तारक हार्मोन है। इससे क्या होता है, हृदय के रोग बढ़ने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। जैसा दे भी रखा है, risk factors for both heart attacks and strokes. जब ये कोलेस्ट्रॉल हार्मोन ज़्यादा बढ़ेगा तो हार्ट अटैक आने की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ जाती हैं एंड स्ट्रोक्स, और साथ में मस्तिष्क में बीमारी होने की संभावना भी बढ़ जाती है, जिसे आप कई बार आपने देखा होगा व्यक्ति के मस्तिष्क में या तो कोई नस फट जाती है जिसे ब्रेन हेमरेज के नाम से आप जानते हैं। तो ये स्थितियां किसके कारण होती है, जब ये कोलेस्ट्रॉल हार्मोन क्या होता है, अत्यधिक मात्रा में बनना शुरू हो जाता है। और जब ऐसा होता है तो फिर क्या होगा, the by products of cholesterol are sedatives. और जब ये कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ेगा तो इसके सह उत्पाद के रूप में आप देखते हैं निद्राकारक, which can lead to change in moods. और जब निद्राकारक अतिरिक्त अवस्था में बढ़ेंगे तो फिर आपके मूड में भी अचानक क्या होता है, बदलाव होता है, मनोस्थिति बदल जाती है, specially to feeling of depression. और अंततः व्यक्ति के पास ज़्यादातर एक स्थिति मन की रहती है, वो है निराशा। तो कॉर्टिसोल जो हार्मोन है उसके बढ़ने के कारण निराशा, अनिद्रा आदि कुछ बीमारियां क्या हो सकती हैं, हो सकती हैं। इसलिए हमें योग को नियमित रूप से उपचार में हमारे शरीर के रख रखाव में काम में लेना चाहिए। फॉर्चुनेटली, सौभाग्य से, the body has natural counter balance. हमारे शरीर का एक स्थायी प्रतिरोधात्मक क्षमता होती है to the fight or flight response, किसके प्रति, इस उड़ो और लड़ो की प्रतिक्रिया के प्रति। Called the parasympathetic nervous system, जिसे पैरासिम्पैथेटिक nervous system के नाम से जाना जाता है और द रिलैक्सेशन रेस्पॉन्स, या फिर इसे दूसरे शब्दों में शिथिलीकरण प्रतिक्रिया के नाम से भी क्या किया जा सकता है, जाना जा सकता है। शिथिलीकरण प्रतिक्रिया क्या होती है अभी देखते हैं। द पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, ये जो स्नायु तंत्र की रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता का जो तंत्र है, बिकम्स एक्टिवेटेड, ये सक्रिय हो जाता है when the threat और स्ट्रेसर हैज पास्ड ऑन और एंडेड। जब कोई धमकी या फिर तनाव कारक हमारे सामने से हट जाए या फिर वो ख़त्म हो जाए, तो जब हमारे सामने से चिंता का विषय हट जाता है तो हमारे शरीर का जो रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता जो है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाती है, शुरू हो जाती है। But it can also be consciously activated, लेकिन लेकिन इसे हम खुद भी क्या कर सकते हैं, सक्रिय कर सकते हैं। बाय डीपनिंग द ब्रेथ, हमारे उस श्वास को गहरी लेकर, and by relaxing the skeletal muscles, और हमारी मांसपेशियां जो हैं उनको शिथिल करके हम क्या कर सकते हैं, इस शिथिलीकरण प्रतिक्रिया को क्या कर सकते हैं, एक्टिवेट कर सकते हैं। अब शिथिलीकरण प्रतिक्रिया क्या है, एक उदाहरण के रूप में हम समझते हैं। सपोज करो कि हम किसी रास्ते पे जा रहे हैं और कोई एक कुत्ता है जो हमारे सामने दौड़ता हुआ बहुत तेज़ी से आ रहा है, तो उसे देखकर अचानक हमारे हार्ट बीट वगैरह, ब्लड सर्कुलेशन वगैरह और ब्रीद रेट क्या हो जाएगी, अत्यधिक बढ़ जाएगी। और जैसे ही वो कुत्ता हमसे दूर हो जाएगा तो वापस क्या हो जाती है, स्थिति शिथिलता की तरफ आ सक आ जाती है। लेकिन इस शिथिल स्थिति को हम खुद भी क्या कर सकते हैं, एक्टिवेट कर सकते हैं। जब हमारे सामने कोई खतरा आए तो हम एक लंबी सांस लें और अपने मस्तिष्क को ये कहे कि ऑल इज़ वेल, सब कुछ क्या है, ठीक है, तो हमारा जो शरीर है वो ऑटोमेटिकली थोड़ा रिलैक्स करने लग जाता है।